जाहें एक तरफ समाजवादी पाती को एक के बाद एक जटका लग रहा है जाहें एक तरफ मुक्तार अनसारी के बाद उनके एक और करीबी को काफी जादा अपने अवैस संपत्ती को लेकर योगी सरकार के क्राइम डिपार्टमिन की वज़े से जटका मिला है दूसरी तरफ सपा के एक और धायक है जिन पर सबसे जादा शिकंजे में लेते वे क्राइम डिपार्टमेंट उन्हें नजर आई हैं तो वहीं अपरना यादव समाजवादी पार्टी का साथ चोड़ने वाली अपरना यादव अपने घर पर जिस प्रकार से जश्न मना रही ह सबसे जादा इस पर सवाल खड़ी किये जा रहे हैं कि अपरना यादव आखिर जो जश्न मना रही है उनके जश्न में मुलाइम सिंग यादव शरीक क्यों नहीं है तो आपको बता दे मुलायम सिंग यादव अपने बेटे अखिलेश यादव की नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद विलाल उनकी रननीतियों पर अपनी नजर टिकाए रखे हैं उन्हें नसीहत दे रहे हैं किस प्रकार से उन्हें आगे बढ़ना है क्योंकि उनकी हार के बाद मुलायम को बड़ा जटका लगा है और वो चाहते हैं आने वाले समय में बीजेपी को घेरने की कोशिश में अखिलेश अपनी पार्टी को कमजोर ना होने दे क्योंकि आजम खान जो जेल में बंद है उनकी मीडिया प्रभारी ने अल्डेडी समाजवादी पाठी को लेकर अपना गुसा निकाला और कहा है इशारा करते वे कि जरूर फैसला लेंगी आजम हो सकता है स्तेपादे इन सब के भी शिपाल सिंग यादव का भी बगावत र करन्या पूजन कर उनका आशिरवाद लेते नजर आई इसके बाद किस प्रकार से समाज कल्यान की हित में अपरना यादव का काम जारी है सराचानिये अपरना यादव ने जिस प्रकार से अपना काम लगतार जारी रखा है वो बहुत खास है जी हाँ अपरना यादव लगत राम नब्मी पर सभी को प्रसाद वित्रन करते हुए बच्चीयों को नजर आई अपने घर पर तो अपरना यादव के इस खुशी के घड़ी में मुलायम उनके साथ खड़ी नहीं थे लेकिन यह बात सच है कि मादुर्गा का शिरवाद लेने के बाद बिलकुल योगी के नक शोरों से हुई है क्योंकि उन्होंने गव सेवा आयोग के लिए अपने संस्थान में 89 प्रतिशत अनुदान लिया था समाजवादी पार्टी में जब वो थी तो बीजेपी में भी उन्हें इसके लिए जरूर सहायता मिलेगी क्योंकि सीम योगी उनके इस काम से बहुत प् इने की तरफ है जिसे लेकर जनता भी उनके साथ खड़ी है तो अपना यादव को लेकर आई इस खबर के साथ आज वक्त हो गया है फिलहाल यहां पर इजाज़त देने का बाकी तमाम ऐसे ही ट्रणिंग खबरों के लिए देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूस नमस्कार झाल झाल